Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? आई होप आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि आप अपने खुद के बालों पर मेहंदी किस तरह से लगा सकते हैं। तो गाइस, कई बार ना मतलब हमेशा मेहंदी किसी और से ही लगवाते हैं, बट हम खुद भी अपने बालों पर काफ़ी अच्छी तरीके से, काफ़ी ईजी तरीके से मेहंदी लगा सकते हैं, काफ़ी आसान है। तो आज की वीडियो इसी के ऊपर है। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब, क्योंकि आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो चलिए गाइस, बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Let's get started. तो गाइज़, अपने वाइट हेयर को कवर करने के लिए मैं यूज़ करती हूँ Nisha nature matte original black colour and Nisha nature matte original brown colour. दोनों कलर को मैं मिक्स करके यूज़ करती हूँ। इससे काफ़ी नेचुरल वाला कलर आता है, ना तो मेरे बाल बहुत ज़्यादा ब्लैक ब्लैक हो जाते हैं और ना ही रेड। मुझे नेचुरल कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। ऐसा लगता है कि मैंने कोई भी मेहंदी का यूज़ नहीं किया। तो अगर आपको भी वाइट हेयर की प्रॉब्लम है तो आप ये वाली मेहंदी का यूज़ कर सकते हैं। लोकल मार्केट स्टोर से आप इसे बाई कर सकते हैं, ऑनलाइन भी बाई कर सकते हैं। मैं काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ, मुझे इसके रिज़ल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। इससे आपके बाल बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे। स्मूथनिंग करवाने के बाद भी आप ये वाली मेहंदी यूज़ कर सकते हैं अगर आपको वाइट हेयर की प्रॉब्लम है। इसमें कोई भी अमोनिया नहीं है, तो काफ़ी अच्छी नेचुरल मेहंदी है, हीना मेहंदी है। तो गाइस, सबसे पहले ना मैं इसे दोनों पैकेट को मिक्स कर लूँगी। दोनों पैकेट को आपको मिक्स कर लेना है। जितनी आपको नीड है उतनी आप इसकी क्वांटिटी ले सकते हैं अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग। तो मैंने दोनों पैकेट ले लिए हैं और मेरे बाल लंबे हैं तो दोनों पैकेट यूज़ हो जाते हैं। अगर आपके बाल छोटे हैं तो आप इसकी कम क्वांटिटी भी ले सकते हैं, इसे दो बार यूज़ कर सकते हैं। तो मैंने इसे ना सिंपल पानी में मिक्स किया है। अगर आप बरगंडी शेड चाहते हैं तो आप इसमें बीट रूट कॉफ़ी ऐड कर सकते हैं। अगर आप नेचुरल ब्राउन कलर चाहते हैं तो आप सिर्फ कॉफ़ी ऐड कर लीजिए। काफ़ी चीज़ें आप इसमें ऐड कर सकते हैं, बट अगर आपके पास सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं हैं तो सिंपल पानी में भी इसका कलर काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा। तो इंस्टेंट आप उसी टाइम इसे यूज़ कर सकते हैं, ज़रूरी नहीं है कि काफ़ी देर के लिए आपको इसे भिगो कर रखना है। तो मैंने जैसे ही इसे बनाया उसी टाइम मैंने अपने बालों पर इसे लगा लिया है। मैंने किसी की हेल्प नहीं ली है इस मेहंदी को लगाने के लिए। सिर्फ आपको ब्रश चाहिए एक, जिससे कि अच्छी तरह से आप अपने बालों पर ये वाली मेहंदी का यूज़ कर सकते हैं। तो देखिए, इस तरह से अच्छी तरह से इसे मिक्स करना है ताकि इसमें कोई भी लम्स ना हो और काफ़ी अच्छी तरह से ये हमारे बालों पर लग जाए। जब भी हम मेहंदी लगाते हैं ना तो हम किसी ना किसी की हेल्प ज़रूर लेते हैं, बट अगर आप चाहें तो खुद अपने बालों पर भी काफ़ी अच्छी तरह से मेहंदी लगा सकते हैं। सबसे पहले तो अपने बालों पर अच्छी तरह से कॉम्बिंग कीजिए, सारे टेंगल्स को रिमूव रिमूव कर लीजिए।
और पार्टीशन कर कर के आपको मेहंदी का यूज़ करना है। जहाँ जहाँ पर आपको वाइट हेयर की प्रॉब्लम है, वहाँ पर अच्छी तरह से मेहंदी को अप्लाई कीजिए। कम से कम थर्टी फाइव या फोर्टी मिनट्स के लिए आपको इस मेहंदी को अपने बालों पर लगा कर रखना है। इसके बाद आप सिंपल पानी से हेयर वॉश कर लीजिए, शैम्पू का यूज़ ना कीजिए। दो दिन अपने बालों पर अच्छी तरह से ऑयलिंग करके रखें। फिर दो दिन के बाद अगर आप हेयर वॉश करेंगे ना तो इसका कलर काफ़ी ज़्यादा पक्का रहेगा और कम से कम एक डेढ़ महीना दोबारा आपको मेहंदी लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो देखिए, इस तरह से पार्टीशन कर कर के ब्रश की हेल्प से आपको मेहंदी लगा लेनी है। सबसे ज़्यादा वाइट हेयर की प्रॉब्लम फ्रंट के बालों पर ही होती है, जो फ्रंट फोरहेड के बाल होते हैं ना, वहाँ पर हमें वाइट हेयर की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा होती है। तो इस तरह से पार्टीशन कर कर के ना कॉम्बिंग कॉम्ब की हेल्प से आप अच्छी अच्छी तरह से मेहंदी का यूज़ कर सकते हैं इस तरह के ब्रश से। तो मुझे वाइट हेयर की प्रॉब्लम काफ़ी ज़्यादा है, वाइट एंड ग्रे हेयर मेरे काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी जल्दी वाइट हेयर हो जाते हैं। तो मैं यही वाली मेहंदी यूज़ करती हूँ, कम से कम एक डेढ़ महीना मेरा आराम से निकल जाता है। तो देखिए कितनी आसान तरीके से मैंने अपने सारे बालों पर मेहंदी लगा ली है। इसे मुझे थर्टी या थर्टी फाइव या फोर्टी मिनट्स के लिए अपने बालों पर रखना है। इसके बाद सिंपल पानी से मैं हेयर वॉश कर लूँगी और इसका काफ़ी अच्छा वाला कलर आएगा। तो गाइज़ अगर आप ही आपको भी वाइट या ग्रे हेयर की प्रॉब्लम है तो आप निशा मेहंदी का यूज़ कर सकते हैं। खुद अपने बालों पर मेहंदी बड़े ही आसान तरीके से लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने लगाई है। होप गाइज़ आपको मेरी ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। तो चलिए गाइज़ अब मैं आपको मिलूँगी अपनी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, bye.